जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि UPSC prelims के जो एग्ज़ाम्स हैं, वो केवल दस दिन बाकी है और इस दस दिनों में आपको मैं दो पॉइंट बताने वाला हूँ जो आपको दो पॉइंट फॉलो करने होंगे। आपको सबसे पहला पॉइंट ये बताना चाहूँगा कि अभी सबसे पहले जितने भी कोचिंग्स के जो टेस्ट सीरीज़ है, वो आपको अभी स्टॉप करना पड़ेगा। अभी आप टेस्ट सीरीज़ को नहीं आप लगाएँगे किसी भी कोचिंग्स के, अगर आपको टेस्ट लगाना है तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आप टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी यूपीएससी के जो prelims में जो क्वेश्चन पूछे गए, आप उस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। पहला बात। दूसरा चीज़, कोई भी चीज़ नई आप नहीं पढ़ने की कोशिश करेंगे, कोई भी चीज़ नया टॉपिक आप स्टार्ट नहीं करेंगे। अगर आपको स्टार्ट ही करना है तो आपको रिवीजन करना है, आपको रिवीजन करना है, रिवीजन करना है, रिवीजन करना है। यानी कि आपको अभी इस दस दिनों में दो पॉइंट आपको दिमाग में याद रखना है कि आपको सबसे पहला चीज़ पास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको लगाने हैं, दूसरा चीज़ आपको रिवाइज करना है जितना ज़्यादा हो सके। कोई बात नहीं है यार कि अगर आपको आपका फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हुआ है, किसी का सौ परसेंट कंप्लीट नहीं होता है, नब्बे परसेंट भी नहीं होता है। जो लोग बोलते हैं ना कि मेरा सिलेबस कंप्लीट है, वो रियल में आपको बताते नहीं है कि वो लोग एक्चुअली करते क्या हैं। एक्चुअली वो लोग जो है ना, वो इतना प्रिपेयर हो जाती है, इतना प्रैक्टिस करते, इतना मेहनत करते, इतना पेन वो अपने आप में वो झेल लेते हैं अपने आप में कि एग्ज़ाम में जाकर ना वही पेन वहाँ पर उसका जो है ना मेहनत वहाँ निकलता है। सिलेबस कंप्लीट किसी का नहीं होता है। एक यहाँ पर एक चीज़ और भी होता है कि यहाँ आप जब फील्ड में जाते हो, युद्ध के मैदान में जाते हो, यानी पेपर देने के लिए आप जब जाते हो ना, तो वहाँ आपका अप्रोच कुछ और होना चाहिए। आप जितना प्रैक्टिस किए हैं ना, आपको ऐसा नहीं जितना प्रैक्टिस किए एक बाउंड्री बन गया कि हम मुझे इस लिमिट से आपको पार नहीं जाना है, ये नहीं होना चाहिए। क्वेश्चंस का लेवल देखना है, उसके अकॉर्डिंग आपको रिएक्ट करना है। ऐसा नहीं कि मुझे मेरे पास इतनी ताकत है, अगर दुश्मन आपसे और शक्तिशाली है तो आपको और एफर्ट डालना पड़ेगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम में जब अपियर होंगे तो उस समय आपका अप्रोच कुछ और होना चाहिए। और अभी अगर आप यहाँ पर घर दस दिन आपके पास है तो दस दिनों में अभी आप इतना प्रैक्टिस कीजिए कि आपको हर तरह का पेन अगर एग्ज़ाम में जो होगा वो आप अभी फील कर लीजिए, ताकि एग्ज़ाम में वो पेन आपको ना हो। एग्ज़ाम अभी आप जो घर में दस दिन आपके पास जो टाइम मिले हैं उसमें इतना रिवीजन कीजिए, उतना प्रैक्टिस कीजिए, आप अपने आप को इतना प्रैक्टिस कीजिए, खासकर प्रीवियस क्वेश्चंस और रिवीजन कीजिए कि आप एग्ज़ाम में बेस्ट से बेस्ट करके आओ। तो जो लोग एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं UPSC twenty twenty prelims के लिए, तो सभी कैंडिडेट्स एस्पायरेंट्स के लिए ऑल द बेस्ट और अच्छा कीजिए अपनी लाइफ में, खुश रहिए, टेक केयर।